स्टा प्लस किसी गुम है किसी के प्यार में में सबसे बड़ा हाई पॉइंट आने वाला है जहाँ पर रजत ने अभी अभी तो सवी को प्रपोस किया है लेकिन अब इस प्रपोस करने से ही सवी प्रेग्नेंट भी हो जाएगी ठकर्स बहुत खुश हो जाएंगे खास करकी रजत की ममी जो कहेंगी अरे वा ह्सवी तो प्रेग्नेंट हो गई सवी जो की कभी मान नहीं वाचकती वो अचानक से प्रेग्नेंट हो जाएगी और भागेश्री ये जोर-जोर से पूरे घर में चिलाएगी कि मेरी बहु प्रेगनेंट हो गई रजत सीधा सभी के पास जाएगा और कहेगा ये सब तो नहीं हो सकता तुम ये बात जानती हो अमारे बीश में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तो फिर तुम प्रेगनेंट कैसे हो सकती हो सभी के पास रजत के लिए बहुत अच्छा जवाब होगा सभी रजत से कहेगी मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ कि मैं प्रेगनेंट नहीं हो सकती लेकिन क्या आप ये बात सही को समझा पाएंगे अब बात तो सही है ना शादी दोनों ने सही की वज़े सही की है तो फिर सही को तो इस बात को लेकर कनविन्स करना बहुत मुश्किल है हलाकि रज़त सब कुछ मतलब के लिए ही करता है उसने recently सवी को भी propose किया सिर्फ इसलिए क्योंकि आशका वहां आ रही थी आशका उन्हें देख रही थी इसलिए रज़त से रहा नहीं गया और आशका को जलाने के लिए उसने सवी को propose कर डाला हलाकि सवी को यकीन नहीं हुआ कि रज़त क्या कर रहा है अचानक से जगड़ते जगड़ते उसने सवी को I love you कैसे कह दिया यही बात उसे बिल्कुल समझ नहीं आई जिसका clarification रज़त को उसे देना पड़ेगा फिलहार हम आपको बस इतना बता दे कि सीरियल दिन पर दिन बहुत इंट्रेस्टिंग होता जा रहा है इस सीरियल से जुड़े हर अपडेट के लिए हमारी चैनल को फॉलूव ज़रूर करें